हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे और आपके यूट्यूब चैनल Finance Wala में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आदित्य बिरला के एक ऐसे Mutual fund के बारे में जो कि बच्चों के लिए बनाया गया है, जिसका नाम है सन लाइफ बाल भविष्य योजना। इस फंड ने दोस्तों पिछले एक साल में 35.43% का रिटर्न निकाल के दिया है। पिछले पाँच सालों की दोस्तों अगर हम बात करें तो इस Mutual fund ने एनुअली 17.45% का रिटर्न निकाल के दिया है। और इस फंड की दोस्तों जो करंट एनएवी वैल्यू चल रही है एक यूनिट की, वो तेईस रुपये नौ पैसे चल रही है। और आप इस फंड में कम से कम पाँच सौ रुपये से एसआईपी मोड में इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। मान लीजिए दोस्तों अगर कोई बंदा पाँच सौ रुपये हर महीने इन्वेस्ट करता है अगले तीन सालों के लिए इस फंड में, और जो रिटर्न है वो हम पिछले तीन सालों वाला अगर लेके चलें जो कि है दोस्तों 15.93% पर एनम के हिसाब से, तो उनकी जो फंड वैल्यू बन जाएगी वो अप्रॉक्सीमेट 23,189 रुपीज़ बन जाएगी। लेकिन दोस्तों फ्यूचर में ये रिटर्न कम भी हो सकते हैं और ज़्यादा भी हो सकते हैं, उसी हिसाब से फिर आपकी ये जो फंड वैल्यू है वो भी ऊपर नीचे हो सकती है फ्यूचर में। ये फंड दोस्तों पिछले पाँच सालों से चल रहा है। इस फंड का जो फंड साइज़ है वो एक हज़ार एक सौ अट्ठाईस पॉइंट सेवन फोर करोड़ का है। लॉक इन पीरियड दोस्तों इसमें पाँच साल का है। पाँच साल से पहले आप पैसा नहीं निकाल सकते, कोई भी आपको एग्जिट लोड चार्जेस नहीं लगने वाले हैं। एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो दोस्तों आपको यहाँ पे 0.64% का कमीशन देना होगा। अगर दोस्तों अपने पैसे को आप एक साल से पहले निकालते हो तो आपको 20% का short term capital gain tax लगता है Mutual funds में। लेकिन दोस्तों यहाँ पे पाँच साल का लॉकिंग पीरियड है तो पाँच साल से पहले तो आप निकालोगे नहीं, लेकिन एक साल के बाद निकालने पे आपको 12.5% का long term capital gain tax लगेगा। अगर दोस्तों आपका रिटर्न पर फाइनेंशियल ईयर 1.25 लाख रुपीस से ज़्यादा का है। अगर 1.25 लाख से कम का है तो फिर आपको ये टैक्स नहीं देना होगा। लेकिन दोस्तों अगर आपका रिटर्न 1.25 लाख से ज़्यादा का भी है तो पहले 1.25 लाख के रिटर्न पे आपको कुछ नहीं देना है, इसके ऊपर जो रिटर्न होगा उसी पे ही दोस्तों आपको ये टैक्स देना होगा। अजय गर्ग जी पिछले पाँच सालों से इस Mutual fund को इन्वेस्ट कर रहे हैं। ये फंड दोस्तों वेरी हाई रिस्क कैटेगरी में आता है because आपका पैसा इक्विटी मार्केट में इन्वेस्ट हो रहा है। क्राइसिल और मॉर्निंग स्टार ने इसको कोई रेटिंग नहीं दी है। वैल्यू रिसर्च ने इसको टू स्टार रेटिंग दी है और एंजल वन ने दोस्तों इसको नंबर दो रैंक पे रखा है चिल्ड्रन फंड कैटेगरी में। टॉप की दोस्तों अगर होल्डिंग्स की बात करें जिनमें ये Mutual fund आपका सबसे ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट कर रहा है तो सबसे ऊपर आता है ICICI bank 5.88%, thereafter Infosys, thereafter आता है दोस्तों एचडीएफसी बैंक, उसके बाद आता है Reliance Industries, Larsen and Toubro, Axis bank, Bharti Airtel, Maruti Suzuki, ONGC में आपका 2.08% पैसा इन्वेस्ट हो रहा है। तो दोस्तों इस फंड की सारी जानकारी हमने आपके साथ साझा कर दी। अगर आपने भी दोस्तों Mutual fund के लिए अपना अकाउंट नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको Mutual fund ऐप्स के लिंक मिल जाएंगे, आप किसी पे क्लिक करके अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। बाकी ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।